नमस्कार दोस्तों, मैं harikesh yadav और आप देख रहे हैं alert india. अभी मैं दुबारी में हूं और दुबारी के सबसे पुराने इंटर कॉलेज जनता शिक्षा निकेतन इंटर कॉलेज में हूं। मैं 1950 के दौर में आपको लेकर चलता हूं, जब इस विद्यालय की नींव रखी गई थी और इस विद्यालय के नींव स्वतंत्रता संग्राम सेनानी ऋषि मंगल देव पांडे जी के द्वारा रखी गई थी। ये उस दौर की बात मैं कर रहा हूँ जब यहाँ के लोगों को घोसी, बेलथरा रोड, बरहज इतने दूर शिक्षा के लिए जाना पड़ता था। उस समय इस विद्यालय की नींव रखी गई थी। काफ़ी पुराना इंटर कॉलेज है और काफ़ी अच्छी संख्या में यहाँ बच्चे शिक्षा लेने आते हैं। बच्चे और बच्चियाँ दोनों की अच्छी संख्या है यहाँ। मैं जिस विषय पर बात करने आया हूँ, ये सरकारी इंटर कॉलेज है और सरकारी इंटर कॉलेज के बच्चे बच्चियाँ tahsil से जिला पर और जिला से mandal स्तर तक और mandal स्तर से दूरी तय करके ये प्रदेश स्तर तक चयनित हुए हैं। काफ़ी खुशी होती है जब किसी क्षेत्र को पिछड़ा माना जाता है और पिछड़े क्षेत्र के वो भी सरकारी इंटर कॉलेज के बच्चे बच्चियां जब अपने कॉलेज, अपने क्षेत्र का नाम रोशन करते हैं और प्रदेश स्तर तक जब उनका प्रदेश लेवल तक का चयन होता है तो काफ़ी खुशी मिलती है। ये मेरे सामने जो बच्चियां दिख रही हैं ये football में चयनित हुई हैं। आठ बच्चियां हैं जो प्रदेश लेवल में चयनित हुई हैं। इनको 18 तारीख को कौन सराय बस्ती जिले में जाना है, खेलने जाना है। प्रदेश लेवल की ये football की खिलाड़ी हैं। मैं रुक कर लेता हूँ। क्या नाम है आपका?
संध्या गौड़।
संध्या गौड़ जी, आ, कितनी मेहनत करनी पड़ी है? चूँकि आप लोगों को देखकर काफ़ी बच्चे बच्चियां सीख लेंगे कि आप एक छोटे से गांव से निकल कर आते हैं, अपनी मेहनत के बदौलत प्रदेश लेवल में आपका नाम चयन, आपके नाम का चयन होता है। कितनी सारी मेहनत करते हैं आप लोग?
बहुत ज़्यादा।
मैं आपसे बात कर लूँ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सोनिका साहनी है। मैं जनता शिक्षा इंटर कॉलेज दुबारी mau से हूँ। मैं कक्षा टेंथ में पढ़ती हूँ। यहाँ पे खेल के पढ़ाई के साथ साथ खेल के भी बारे में भी बच्चों को बताया जाता है। जो बच्चे खेलने के उत्सुक हैं उनको खेल के बारे में भी अच्छी जानकारी दी जाती है। हम लोग दो बजे तक अपनी पढ़ाई पूरी करते हैं, उसके बाद दो घंटे तक खेलते भी हैं। और हमारे
अच्छा, कितना टाइम देते हैं आप लोग डेली खेलने खेलने को लेकर?
दो से तीन घंटे और बाकी अपना घर पे।
अच्छा, कौन है जो आपको टीचिंग करते हैं, जो गाइडलाइन करते हैं, क्या नाम है उनका?
मनोज सर।
मनोज सर जी हैं, जिनकी देखरेख में ये लोग खेल कूद संबंधी शिक्षा लेने का काम करते हैं। क्या नाम है आपका?
My name is Priya Yadav.
प्रिया जी, कुछ शेयर करना चाहेंगी आप खेल कूद के बारे में, जो आपको सिखाया जाता है, कितना समय देना पड़ता है?
हमें लगभग स्कूल में दो या तीन घंटे खेलते हैं। उसके बाद घर जाने के बाद भी दूसरे जगह जाकर खेलना पड़ता है हम लोगों को। और स्कूल में टीचर लोग हैं, बहुत मतलब मेहनत करते हैं हम लोगों के साथ खिलाने में।
चलिए, अभी इनकी शुरुआत है, ये देखने में छोटे हैं लेकिन इनका कद बहुत बड़ा है। यही बच्चे और बच्चियां आगे चलकर अपने ज़िले का, अपने स्कूल का नाम रोशन करेंगे। अब मैं आगे बढ़ा बढ़ूंगा। ये kho kho टीम के बच्चे और बच्चियां हैं, थोड़ा और पास आ जाओ आप लोग। क्या नाम है आपका?
ज्योति कुमारी।
kho kho में आप लोगों को कहाँ खेलने जाना है?
mandal पे।
mandal स्तर तक आप लोग को खेलने जाना। क्या नाम है आपका?
My name is Priyanka Kumari.
Priyanka ji, उम्र आपकी काफ़ी छोटी है अभी और आपको mandal स्तर तक खेलने जाना है, किस तरह से ये सब हौसला मिलता है आपको?
सर, हमारे स्कूल में सर बहुत अच्छे लोग हैं और ये लोग हमें खेलने के लिए प्रेरित करते हैं, इसलिए हम इतने ऊँचे स्तर पर पहुँच पाए हैं।
चलिए, एक चीज़ और ध्यान देने की ज़रूरत है, ये छोटे कस्बे से निकलने वाले बच्चे हैं, ये गांव में बसने वाले बच्चे हैं। अगर आज के समय में इनके पास इस तरह का हुनर है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनको अच्छा प्लेटफॉर्म मिलेगा तो ये बच्चे कितने आगे तक जाएंगे। क्या नाम है तुम्हारा?
सुधांशु गौड़।
सुधांशु गौड़, कहाँ जाना है खेलने आपको?
mandal.
mandal स्तर पर खेलने जाना है। क्या आप बोलना चाहेंगे जो आपको यहाँ सिखलाते हैं, बताते हैं, वो क्या बताते हैं आपको?
हमको सर बहुत अच्छे से बताते हैं। दो तीन घंटे खेलने को मिलता है और हमारे स्कूल में पढ़ाई भी अच्छी होती है।
ये छोटे छोटे बच्चे जो आपको दिखाई दे रहे हैं, नन्हे चेहरे हैं, इनको अच्छे से गाइडलाइन देने वाला अच्छा व्यक्ति मिल जाए और इनका अच्छे से ख्याल रखे लोग, इनको अच्छा प्लेटफॉर्म मिल जाए तो वाकई ये देश का नाम रोशन करेंगे, अपने कॉलेज का नाम रोशन करेंगे और अपने माँ बाप का भी नाम रोशन करेंगे। सही कहा है ना मैंने?
यस।
चलिए, मैं अब आगे ये दो ऐसे बच्चे हैं, कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा इधर आए, इनको दिखाएं। इनको Uttar Pradesh लेवल पर football खेलने जाना है 18 तारीख को, सही है?
जी सर।
क्या नाम है आपका?
विपिन कुमार।
विपिन कुमार जी, कितने लोग आप लोग सेलेक्ट हुए हैं जनता शिक्षा निकेतन इंटर कॉलेज से?
टोटल दस लोग।
दस लोगों में कितने बच्चे हैं, कितने बच्चियां हैं?
आठ बच्चे और दो बच्चे।
अब देखिए, एक चीज़ आप और आप गौर कर सकते हैं कि दस लोगों में आठ बच्चियों ने बाजी मारी है। तो यहाँ बच्चों की संख्या ज़्यादा है कि बच्चियों की? अच्छा, बच्चों बच्चियों की संख्या ज़्यादा है। चलिए, दो लोग हैं आप लोग, क्या शेयर करना चाहेंगे जो आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जो बच्चे इससे रिलेटेड हैं, जो तैयारियां कर रहे हैं, उनको क्या बोलना चाहेंगे आप?
बोलना तो यही चाहेंगे कि हमारे क्लास में मतलब बहुत अच्छी पढ़ाई भी होता है और यहाँ गुरु के चलते हम लोग वहाँ तक पहुँचे हैं।
चलिए ठीक है, क्या नाम है आपका?
आदर्श कुमार।
आदर्श जी, क्या बोलना चाहेंगे अपने खेल को लेकर या जो आपको सिखलाते हैं, बताते हैं, उनके बारे में क्या बोलना चाहेंगे?
मनोज सर हम लोगों को प्रेरित करते हैं, सिखाते हैं तीन चार घंटे और एक्स्ट्रा टाइम में भी हम सीखते हैं।
चलिए, अब ये जो आपको लंबी कतार दिखाई दे रही है, ये सभी लोग volleyball के लिए चयनित हुए हैं और इनको mandal स्तरीय खेलने जाना है। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम पीयूष कुमार है। मैं क्लास टेंथ में पढ़ता हूँ।
पीयूष कुमार जी, कहाँ से ये सारी प्रेरणा आपको मिलती है? उम्र आपकी छोटी है लेकिन आप लोग अच्छे स्तर पर खेलने जाने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें कहाँ से आपको मिलती है?
सर हमारे जो राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं उनसे हमारे प्रेरणा मिलती है बहुत अच्छे तरीके से और हम उन लोगों को देख करके उन लोगों के गाइडलाइंस के हिसाब से चलते हैं।
हम्म।
और जो हमारे स्कूल के टीचर्स लोग हैं वो लोग भी हमारे बहुत सहयोगी हैं जो कि प्रत्येक सभी खेलों के बारे में बताते हैं और जो हमारे मनोज दुबे सर हैं वो बहुत ही अच्छा हर एक टिप्स बताते रहते हैं हमेशा।
चलिए, ये बात साफ है कि यहाँ अच्छे तरीके से इन लोगों को गाइडलाइन किया जाता है, तब जाकर ये जिले स्तर, प्रदेश स्तर तक पहुँचे हैं। मैं इन छोटे बच्चों से लास्ट में बात कर लूँ, ये एक आप लोग को कहाँ जाना है और क्या खेलने जाना है?
mandal में खेलने जाना है।
mandal स्तरीय कौन सी खेल में आप लोग जाएंगे?
Kabaddi.
Kabaddi में। ये देखिए, ये जो पांच छह चेहरे आपको दिखाई दे रहे हैं, ये बच्चे Kabaddi खेलने जाएंगे। सबसे नन्हा बालक है, क्या नाम है तुम्हारा?
संजीत कुमार।
संजीत कुमार, कहाँ जाना है आपको?
मन mandal स्तर पर जाना है खेलने के लिए Kabaddi.
Kabaddi.
Yes.
तो Kabaddi ये सिखाता कौन है आप लोग को?
Manoj sir.
Manoj sir सिखाते हैं।
Yes.
चलिए, ये नन्हे नन्हे छोटे छोटे जो आपको चेहरे दिखाई दे रहे हैं, ये भारत के भविष्य है। आगे चलकर ये अपने खेल के बदौलत अपने क्षेत्र, अपने देश का नाम रोशन करेंगे। और मैं सीधे रुख कर लेता हूँ इस विद्यालय के पूर्व प्रधानाचार्य lalmani Yadav जी का। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है सर मेरे चैनल alert india पर।
जनता शिक्षा निकेतन इंटर कॉलेज दुबारी की धरती पर alert india का स्वागत है।
क्या बोलना चाहेंगे सर, आज आपको काफ़ी खुशी मिलती होगी इन बच्चों को देखकर जो जिले स्तर, mandal स्तर और प्रदेश स्तर तक अपनी जगह बनाए हैं। क्या इन बच्चों को आशीर्वाद स्वरूप बोलना चाहेंगे और इनको लेकर आप लोगों को किस तरह की मेहनत करना पड़ता है, किस तरह आप लोग गाइडलाइन करते हैं?
सबके आशीर्वाद से इस विद्यालय को हम लोग बहुत ऊंचाई देना चाहते हैं, चाहे वो खेल का क्षेत्र हो, चाहे वो पढ़ाई का क्षेत्र हो, चाहे आचरण का क्षेत्र हो, दुनिया का कोई भी क्षेत्र ऐसा ना हो जिसमें हमारे बच्चे और बच्चियां अपना नाम रोशन ना करें।
सर, इन बच्चों के लिए दो शब्द बोलें।
बच्चे हमारे बहुत ही अच्छी तरह से सीख रहे हैं। हमारे नवागत पीटीआई मनोज कुमार दुबे मनीष राजीव यतीन्द्र नाथ पांडे, सारे टीचर इन बच्चों को Kabaddi, kho kho और में लगे हुए हैं। इनके लिए जो संसाधन जुटाने की बात है, हम लोग अपने निजी प्रयास से भी और कुछ सरकारी योगदान जो बच्चे फीस के रूप में करते हैं, उस कोष के पैसे को भी लगा करके इनको tahsil, जिला, mandal, प्रदेश स्तर पर ले जाने के लिए भरपूर कोशिश हो रही है। जिन बच्चों के पास साधन नहीं है, विद्यालय उनको उपलब्ध करा रहा है। भरपूर कोशिश है कि इनका नाम हम प्रदेश स्तर पर ले जाएं और प्रदेश स्तर पर खेलें, जिससे विद्यालय का भी और क्षेत्र का नाम रोशन हो।
चलिए, इन तस्वीरों को देखने के बाद मैं सिर्फ यही बोलूँगा कि अगर इस तरह के मेहनत हर सरकारी इंटर कॉलेज के अध्यापक करने लगे तो Uttar Pradesh शिक्षा व्यवस्था में बहुत आगे जाएगा और इसका नाम दिल्ली के स्कूलों जैसा लिया जाएगा। ये बच्चे देश का नाम अवश्य रोशन करेंगे और आप लोग की जो मेहनत है उसकी सराहना भी होनी चाहिए। मैं जनता शिक्षा निकेतन इंटर कॉलेज बहुत पुराना इंटर कॉलेज है। इस विद्यालय से पढ़ने वाले तमाम बच्चे बच्चियां इस समय कोई आई एस है, पी सी एस है और सैकड़ों की संख्या में इस विद्यालय से पढ़ने वाले बच्चे बच्चियां टीचर भी हैं। मैं इन सारी चीज़ों के साथ आपसे विदा लेता हूं और विदा लेने से पहले बोलना चाहूँगा कि मेरा ये जनता शिक्षा निकेतन इंटर कॉलेज के मैदान से प्रयास कैसा रहा, ये कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। अभी उसको हम बना।